देश दुनिया की सारी बड़ी खबर के साथ के सामने मौजूद दोस्तों चलेंगे। सबसे पहले सबसे बड़ी अपडेट में आपको बताएंगे, rahul gandhi ने यूपीएससी में किए जा रहे लेटरल एंट्री और आरक्षण छीने जाने का बड़ा मुद्दा बनाया दोस्तों। के साथ में नौकरशाही में लेटरल एंट्री को लेकर विपक्ष जोरदार तरीके से भड़का है। बताएंगे akhilesh yadav ने और क्या कुछ बातें कही है दोस्तों। और लाडली बहना योजना के नाम पर चुनाव जीतने की कोशिश कर रही भारतीय जनता पार्टी और उसके गठबंधन के लोग ही आपस में भिड़ गए हैं दोस्तों। बताएंगे अजीत पवार का किया गया है जोरदार तरीके से विरोध, क्या देवेंद्र फडणवीस ने जानबूझकर विरोध करवाया है दोस्तों। महायुति गठबंधन में जबरदस्त तरीके की फूट देखने को मिल रही है। बताएंगे महाराष्ट्र के चुनाव से जुड़ी पल पल की सारी बड़ी अपडेट। इसी के साथ में झारखंड के चुनाव को लेकर भी बड़ी अपडेट है दोस्तों। क्या चंपई सोरेन भारतीय जनता पार्टी में जाने वाले हैं, उनकी ओर से एक बड़ा बयान सामने आया है और उनके साथ में जाने वाले विधायकों के दावे को लेकर भी विधायक की ओर से स्पष्टीकरण सामने आया है दोस्तों। इसी के साथ में आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता रेप और हत्या केस मामले को लेकर स्वतः संज्ञान लिया है। बताएंगे कब सुनवाई होगी दोस्तों इस पूरे मामले को लेकर और हरियाणा के चुनाव में जनता किसको देखना चाहती है, अगला मुख्यमंत्री। एक एक करके चलेंगे पल पल की सारी बड़ी अपडेट की तरफ दोस्तों। देश दुनिया की सारी बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हैं कि लेटरल एंट्री जैसी व्यवस्था करके देश के अंदर आरक्षण को कहीं ना कहीं छीनने का प्रयास किया जा रहा है, इसका पुरजोर तरीके से विरोध होना चाहिए, तो इस वीडियो को लाइक करके लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत जो लिखेगा। चलते हैं सबसे पहले और सबसे बड़ी अपडेट की तरफ दोस्तों, जहां पर rahul gandhi ने एक बड़ा स्टैंड लिया है। फिर से उन्होंने देश के अंदर एससी एसटी और ओबीसी वर्ग के आरक्षण को लेकर एक बड़ा मुद्दा उठाते हुए कहा कि नरेंद्र modi लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी की जगह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जरिए लोक सेवकों की भर्ती करके संविधान पर हमला कर रही है। केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों के महत्वपूर्ण पदों पर लेटरल एंट्री यानी दोस्तों एक तो यूपीएससी का एग्जाम होता है जिसमें एससी एसटी और ओबीसी के आरक्षण को लागू किया जाता है, लेकिन अब एक नई तरीके की भर्ती की जा रही है जिसमें सीधे तौर पर बड़े बड़े पदों पर आईएएस अधिकारी बना दिए जाएंगे। और इस पूरे मामले पर जानकारी यह है कि यहां पर एससी एसटी ओबीसी वर्ग का आरक्षण लागू नहीं होगा। इस पर rahul gandhi ने कहा कि मैंने हमेशा कहा है कि टॉप अधिकारी समेत देश के सभी शीर्ष पदों पर वंचितों का प्रतिनिधित्व नहीं है, उसे सुधारने की बजाय लेटरल एंट्री द्वारा उन्हें शीर्ष पदों से और दूर किया जा रहा है। यह यूपीएससी की तैयारी कर रहे प्रतिभाशाली युवाओं के हक पर डाका और वंचितों के आरक्षण समेत सामाजिक न्याय की परिकल्पना पर चोट है। चंद कॉर्पोरेट के प्रतिनिधित्व निर्णायक सरकारी पदों पर बैठकर क्या कारनामे करेंगे, इसे ज्वलंत उदाहरण SEBI में देखा गया है। यानी SEBI के अंदर देखा गया है कि किस तरीके से निजी क्षेत्र से आने वाले लोग पहली बार चेयरपर्सन बनने के बाद क्या कुछ करते हैं। प्रशासनिक ढांचे और सामाजिक न्याय दोनों को चोट पहुंचाने वाले इस देश विरोधी कदम का इंडिया गठबंधन मजबूती से विरोध करेगी। आईएएस का निजीकरण आरक्षण खत्म करने की modi की गारंटी है। आप लोगों की जो भी राय हो दोस्तों लिखकर जरूर बताएगा। चलते हैं एक और बिग breaking news अपडेट की तरफ, जहां पर नौकरशाही में लेटरल एंट्री को लेकर विपक्ष केंद्र की modi सरकार पर हमलावर हो गया है। दरअसल यूपीएससी ने केंद्र सरकार के नौकरशाही में लेटरल एंट्री के जरिए नियुक्तियों का विज्ञापन निकाला है। इसे लेकर विपक्ष ने modi सरकार पर लगातार निशाना साधना शुरू कर दिया है दोस्तों। अब Samajwadi Party के नेता akhilesh yadav ने भी एक बड़े आंदोलन को लेकर आह्वान किया है दोस्तों। उन्होंने चेतावनी दी है और कहा है कि मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के माध्यम से कि bjp अपनी विचारधारा के संगी साथियों को पिछले दरवाजे से यूपीएससी के उच्चतम सरकारी पदों पर बिठाने की जो साजिश रच रही है, इसके खिलाफ एक देशव्यापी आंदोलन खड़ा करने का समय आ गया है। उन्होंने कहा कि ये तरीका आज के अधिकारियों के साथ युवाओं के लिए भी वर्तमान और भविष्य में उच्च पदों पर जाने का रास्ता बंद कर देगा। आम लोग बाबू व चपरासी तक सीमित हो जाएँगे। दरअसल ये सारी चाल पीडीए से आरक्षण और उनके अधिकार छीनने का है। अब जब भाजपा ये जान गई है कि संविधान को खत्म करने की भाजपाई चाल के खिलाफ देश भर का पीडीए जाग गया है तो ऐसे पदों पर सीधी भर्ती करके आरक्षण को दूसरे बहाने से नकारना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। Akhilesh yadav ने कहा कि bjp सरकार इसे तत्काल वापस ले, क्योंकि ये देश हित में नहीं है। bjp अपनी दलीय विचारधारा के अधिकारियों को सरकार में रखकर मनमाना काम करवाना चाहती है। अगर आप भी मानते हैं दोस्तों ये काफी गंभीर मामला है तो अपनी राय जरूर लिखकर बताएगा। चलते हैं एक और बिग breaking news अपडेट की तरफ, जहां पर महाराष्ट्र के अंदर विधानसभा के चुनाव का अनाउंसमेंट कभी भी हो सकता है और ऐसे में दोस्तों महागठबंधन में जबरदस्त फूट देखने को मिल रही है। महागठबंधन मतलब भारतीय जनता पार्टी और उसके अलायंस जिसे महायुति कहकर पुकारा जाता है, उसमें अजित पवार के जन्म दिवस जुलूस के दौरान भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिला परिषद सदस्य आशा बुचके ने कार्यकर्ताओं के साथ काले झंडे लहराए हैं और नारे लगाए हैं। अजित पवार के जन सम्मान यात्रा के दौरान भारतीय जनता पार्टी पदाधिकारियों ने काले झंडे दिखाए। पूर्व जिला परिषद सदस्य आशा बुचके समेत कार्यकर्ताओं ने काले झंडे दिखाते हुए नारेबाजी की। उन्होंने काले झंडे दिखाते हुए दावा किया है कि जब वो मंत्री के पद पर थे तो उन्होंने कई बार सरकारी कार्यक्रमों के अंदर अपने घटक दलों की उपेक्षा की है, यानी भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे की शिवसेना को अपमानित किया जा रहा है। उनके कार्यकर्ताओं का कोई मान सम्मान नहीं रखा जा रहा। विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अजीत पवार गुट ने जन सम्मान यात्रा शुरू कर रखी है। जुन्नार तालुका पहुंची थी ये यात्रा, जहां पर महायुति में आंतरिक विवाद छिड़ गया है। दोस्तों इस पूरे मामले पर अब ये बात तो तय हो गई है कि भारतीय जनता पार्टी के लोग अपने ही मंत्री से नाराज है। लोगों का कहना है कि अजीत पवार को यह घोषित कर देना चाहिए कि वो केवल एनसीपी के मंत्री हैं, अन्य सहयोगी पार्टी के कार्यकर्ताओं से उनका कोई लेना देना नहीं है और इसीलिए उनको किसी भी कार्यक्रम के अंदर कोई बड़ा सम्मान नहीं दिया जा रहा है। कुल मिलाकर दोस्तों भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दल के अंदर आपसी विवाद देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि काला झंडा दिखाए जाने के बाद अब अजीत पवार गुट की ओर से भी देवेंद्र फडणवीस से सवाल पूछा जा रहा है कि क्या आपके इशारे पर ऐसा हो रहा है, अगर नहीं तो आप इस पर खंडन बयान जारी कीजिए और इसकी जमकर आलोचना कीजिए कि काले झंडे डिप्टी सीएम को नहीं दिखाए जाने चाहिए थे। अगर देवेंद्र फडणवीस का बयान नहीं आएगा तो कहीं ना कहीं अजित पवार गुट के नेताओं के मन में यह शंका होगी कि जानबूझकर ऐसा कराया जा रहा है। साथ साथ दोस्तों खरसावां के विधायक दशरथ गगराई ने भारतीय जनता पार्टी में जाने को लेकर जो दावा किया जाता है इसको पूरी तरीके से खंडित किया है। दोस्तों आपको बता दें कि दावा यह था कि चंपई सोरेन के साथ कई और लोग भारतीय जनता पार्टी की यात्रा कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों चंपई सोरेन ने सारे कयासों के बीच में एक बड़ा बयान जारी किया है। सोशल मीडिया पर उन्होंने एक बड़ा लंबा चौड़ा सा मैसेज दिया है। इस मैसेज में वो कहते हैं कि जोहार साथियों, आज समाचार देखने के बाद आप सभी के मन में कई सवाल उमड़ रहे होंगे। आखिर ऐसा क्या हुआ जिसने कोल्हान के एक छोटे से गांव के रहने वाले एक गरीब बेटे, किसान के बेटे को इस मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है। अपने सार्वजनिक जीवन की शुरुआत में औद्योगिक घरानों के खिलाफ मजदूरों की आवाज उठाने से लेकर झारखंड आंदोलन तक मैंने हमेशा जन सरोकार की राजनीति की है। राज्य के आदिवासी, मूल निवासी, गरीबों, मजदूरों, छात्रों और पिछड़े तबकों के लोगों का उनका अधिकार दिलाने का प्रयास लगातार किया है। इस बीच वो आगे कहते हैं कि इकतीस जनवरी को एक अभूतपूर्ण घटना के बाद इंडिया गठबंधन ने मुझे झारखंड के बारहवें मुख्यमंत्री के तौर पर राज्य की सेवा करने के लिए चुना। अपने कार्यकाल के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन यानी तीन जुलाई तक मैंने पूरी निष्ठा और समर्पण के साथ राज्य के प्रति अपने कर्तव्य का निर्वहन किया।
इस दौरान मैंने जनहित में कई बड़े फैसले लिए और हमेशा की तरह हर किसी के लिए सदैव उपलब्ध रहा। बड़े बुजुर्गों, महिलाओं, युवाओं, छात्रों और समाज के हर तबके तथा राज्य के हर व्यक्ति को ध्यान में रखते हुए मैंने निर्णय लिए। इसके बाद वो आगे कहने लगे कि क्या लोकतंत्र में इससे अपमान कुछ हो सकता है कि एक मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को कोई अन्य व्यक्ति रद्द करवा दे? अपमान का यह करवा घूट पीने के बावजूद मैंने कहा कि नियुक्ति पत्र वितरण सुबह है, जबकि दोपहर में विधायक दल की बैठक होगी तो वहां से होते हुए मैं उसमें शामिल हो जाऊंगा, लेकिन उधर से साफ इंकार कर दिया गया। दावा किया गया है दोस्तों कि विधायक दल की बैठक में भी उनको नहीं बुलाया गया। फिर वो आगे कहने लगे हैं कि पिछले तीन दिनों से हो रहे अपमानजनक व्यवहार से भावुक होकर मैं आंसुओं को संभालने में लगा था, लेकिन उन्हें सिर्फ कुर्सी से मतलब था। मुझे ऐसा लग रहा है कि मानो उस पार्टी में मेरा कोई अस्तित्व नहीं था, मेरा कोई वजूद नहीं था। इसके बाद वो आगे कहते हैं, मैं भारी मन से विधायक दल की बैठक में कह चुका हूं कि आज से मेरे जीवन का नया अध्याय शुरू होने जा रहा है। इसमें मेरे पास तीन विकल्प है। पहला कि राजनीति से संन्यास ले लूं, दूसरा ये कि अपना अलग संगठन खड़ा करे और तीसरा कि इस राह पर अलग कोई साथी मिले तो उसके साथ आगे का सफर तय किया जाए। उस दिन से लेकर आज तक तथा आगामी झारखंड विधानसभा चुनाव तक इस सफर में मेरे लिए सभी विकल्प खुले हुए हैं। चंपई सोरेन की ओर से कही गई इस बात से समझ में आ रहा है दोस्तों कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के साथ चले जाएंगे, इसमें कोई ज्यादा सवाल बचा नहीं है। इसके बाद दोस्तों हेमंत सोरेन ने भी इशारों इशारों में भारतीय जनता पार्टी पर जोरदार निशाना साधा है। चंपई सोरेन पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का भी बयान आया। उन्होंने कहा कि bjp डूबता हुआ जहाज है, चंपई सोरेन क्रांतिकारी है और कहीं नहीं जाएंगे। इस बीच चंपई सोरेन ने दिल्ली पहुंचने के बाद बड़ा बयान दिया है। कुल मिलाकर दोस्तों वो कह रहे हैं कि वो निजी काम से आए, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा। अमित शाह से उनकी मुलाकात की बातें भी लगातार चल रही है। और हेमंत सोरेन कहते हैं कि पैसे के दम पर घर और पार्टी तोड़ी जा रही है। आपका क्या मानना है दोस्तों, लिखकर जरूर बताएगा। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता रेप और हत्या केस का स्वतः संज्ञान लिया है। मंगलवार को सीजेआई की पीठ करेगी पूरे मामले की सुनवाई। कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में महिला डॉक्टर के साथ हुए रेप और हत्या के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए 20 अगस्त को इस मामले की सुनवाई करने का फैसला किया है। अब मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेबी पारदीवाला और मनोज मिश्रा की पीठ महिला डॉक्टर के साथ रेप और हत्या के मामले की सुनवाई करेगी। आप लोगों की जो भी राय हो दोस्तों लिखकर जरूर बताएगा कि आपको लगता है कि कोई न्याय का दरवाजा यहाँ खुलेगा। साथ साथ दोस्तों poll pulse Haryana CM face survey को लेकर एक बड़ी अपडेट है, यानी हरियाणा के अंदर इलेक्शन का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। अब लगातार सर्वे कराए जा रहे हैं, लोगों से पूछा जा रहा है कि आपके लिए कौन मुख्यमंत्री पद का सबसे बेस्ट चेहरा रहेगा, तो इस पर अब लोगों की ओर से जवाब सामने आने लगे हैं। पोल प्लस इंडिया की ओर से किए गए सर्वे में दावा किया गया है कि दीपेंद्र सिंह हुड्डा को बयालीस परसेंट लोग अगला मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं, जबकि नायब सैनी को चौदह परसेंट लोग अगला मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं, नौ परसेंट लोग कुमारी सैलजा को और छह परसेंट लोग मनोहर लाल खट्टर को अगला मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं, जबकि उनतीस परसेंट लोग अन्य लोगों को किसी को मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। दोस्तों कुल मिलाकर दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में लोगों का विश्वास नजर आ रहा है और आने वाले दिनों के अंदर दीपेंद्र सिंह हुड्डा congressparty की ओर से मुख्यमंत्री बन सकते हैं, इसमें कोई दोराय नहीं है। दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि अब एक युवा नेतृत्व की जरूरत है राज्य को, तो अपनी राय जरूर लिखकर बताएगा। साथ साथ सीनियर bjp के नेता लॉकेट चटर्जी को समन भेज दिया गया है कोलकाता पुलिस की ओर से। लॉकेट चटर्जी ने कहा था कि वो केवल मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से इस्तीफे की मांग कर रही थी। कोलकाता पुलिस ने कहा कि लॉकेट चटर्जी एक तो मिस इन्फॉर्मेशन फैला रही है और दूसरा कानून का उल्लंघन कर रही है। दरअसल दोस्तों लॉकेट चटर्जी पर आरोप यह है कि उन्होंने पीड़िता की पहचान उजागर की है और जांच के बारे में गलत जानकारी साझा की है। उनको पूछताछ के लिए पुलिस ने बुलाया है दोस्तों। इसी के साथ में इस मामले पर एक और बड़ी अपडेट यह है कि दो डॉक्टरों को भी नोटिस जाने की जानकारी आ रही है। दोस्तों, डॉक्टर सुब्रन गोस्वामी और डॉक्टर कुणाल सरकार को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। हालाँकि सुब्रन गोस्वामी ने दावा किया है कि उनको अभी तक कोई नोटिस नहीं मिला है। आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर जो बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ़ दोस्तों, जहाँ पर यूपी उपचुनाव को लेकर बीएसपी ने राम गोपाल कोरी को मिल्कीपुर से अपना उम्मीदवार बनाया है। आपको बता दें कि मिल्कीपुर अयोध्या के अंदर आने वाली सीट है, जिस पर सबकी निगाहें बनी हुई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को हराने वाले अवधेश प्रसाद यहीं से जीत कर आए थे। दोस्तों, मिल्कीपुर में बीएसपी की ओर से जो कैंडिडेट उतारा गया है, या पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं दोस्तों राम गोपाल। इसके पहले वर्ष 2017 में मिल्कीपुर सीट से चुनाव लड़े थे, तब उनको छियालीस हज़ार के आसपास वोट मिला था और वो तीसरे नंबर पर रहे थे। उस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर गोरखनाथ बाबा निर्वाचित हुए थे। 2022 के विधानसभा चुनाव में गोरखनाथ को हराकर Samajwadi Party के टिकट पर अवधेश प्रसाद यहाँ से चुनाव जीते थे। देखते हैं इस बार किस तरीके के समीकरण रहते हैं दोस्तों। क्या बीएसपी का कैंडिडेट यहाँ पर केवल वोटों को डिवाइड करने का काम करेगा या फिर उनके जीतने की भी कोई संभावना है? इतिहास में तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता, केवल ऐसा लग रहा है कि वो वोटों को डिवाइड ही मात्र कर पाएँगे। साथ साथ Congress पार्टी के नेता पवन खेड़ा ने रविवार को केंद्र सरकार के राज्यों से हर दो घंटे पर कानून व्यवस्था की रिपोर्ट मांगे जाने पर सवाल पूछते हुए कहा कि क्या ये रिपोर्ट अब उत्तर प्रदेश के साथ साथ मणिपुर और उत्तराखंड से भी मंगवाया जाएगा। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए तंज कसते हुए कहा कि मणिपुर और उत्तराखंड से खबर बार बार आ रही है, क्या केंद्र सरकार उस पर कोई कार्रवाई करेगी? मुद्दा घोटाले पर कर्नाटका के सीएम के इस्तीफे की मांग को लेकर पवन खेड़ा ने कहा कि कर्नाटका के सीएम से इस्तीफा क्यों मांग रहे हैं, क्योंकि बीजेपी ने राज्यपाल को एजेंट बनाकर भेजा है कर्नाटका के अंदर, और इसलिए क्या हमारे मुख्यमंत्री इस्तीफा दे दे? ऐसा कैसे हो सकता है कि जिस योजना के तहत सरकार से ज़मीन की अदला बदली की गई वो 2020 में बीजेपी सरकार की योजना थी, तो क्या वो भ्रष्ट योजना थी? ये सवाल पूछा जा रहा है दोस्तों। यानी भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल का ये पूरा मामला है जो अब Congress पार्टी के मुख्यमंत्री के ऊपर थोपने का प्रयास भी किया जा रहा है। साथ साथ रणदीप सुरजेवाला बोले, कहा यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी का विज्ञापन आया है, भारत सरकार में ज्वाइंट सेक्रेटरी और डेप्यूटी सेक्रेटरी और डायरेक्टर की पोस्ट पर सीधी भर्ती कराई जा रही है। कोई एससी व बीसी या ईडब्ल्यूएस वर्ग का आरक्षण नहीं, मतलब आरक्षण खत्म, कोई सरकारी कर्मचारी दरखास्त नहीं दे सकता, किसी सरकारी कर्मचारी को प्रमोशन से नहीं लगाया जा सकता, यानी मन मर्ज़ी से चहेते लोगों को लगाया जाएगा। तो संविधान का क्या ये सवाल पूछा गया है दोस्तों। और एक तरीके से अधिकारियों के अधिकार का भी हनन किया गया है। क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर हो जाएगा। साथ साथ दोस्तों एक खबर काफ़ी ज़्यादा शेयर की जा रही थी, इसमें दावा किया जा रहा था कि गुलाम नबी आज़ाद की Congress पार्टी में वापसी हो सकती है, क्योंकि अब उनकी पार्टी में कोई व्यक्ति नहीं बचा है, वो अकेले अपनी पार्टी चला रहे हैं, तो अब उनके पास कोई दूसरा स्कोप नहीं है, Congress पार्टी में उनकी वापसी हो सकती है। इस तरीके से जो न्यूज़ सामने आई दोस्तों, इस पर अब डीपीएपी पार्टी यानी उनकी पार्टी की ओर से कहा गया है कि ये कोरी अफवाह है जो जानबूझकर फैलाई जा रही है, Congress पार्टी वापस वो ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। डीपीएपी के स्पोक पर्सन सलमान निजमानी ने कहा कि दो सप्ताह से इस तरीके का स्पेकुलेशन, इस तरीके की अफवाहें फैलाई जा रही है और सर्कुलेट की जा रही है कि जीएन आज़ाद, गुलाम नबी आज़ाद Congress पार्टी के नेतृत्व से मुलाकात कर रहे हैं और उनमें Congress के प्रति प्रेम जग गया है और इसीलिए वो वापसी करना चाहते हैं Congress पार्टी में। आगे उनका स्पोक पर्सन कहता है कि ये सारी बातें कोरी अफवाह है, केवल पार्टी को बदनाम करने के लिए फैलाई जा रही है। अगर आप भी मानते हैं दोस्तों कि अब उनकी पार्टी में कोई बचा ही नहीं है तो गुलाम नबी आज़ाद किसी वक्त Congress पार्टी में आ सकते हैं। अपने प्रवक्ता से केवल बयान देकर मामले पर जैसे तैसे शर्मिंदगी से बचने का प्रयास कर रहे हैं, तो अपनी राय ज़रूर लिखा जाएगा। साथ साथ विनेश फोगाट बोली, कहा कुश्ती की बेहतरी के लिए उनकी लड़ाई आगे भी लगातार जारी रहेगी। विनेश फोगाट ने कहा कि अभी हमारी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, ये लड़ाई लगातार जारी रहेगी। मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि सच्चाई की जीत हो। मुझे अपने देश के लोगों से, मेरे गाँव से, मेरे परिवार वालों से प्यार मिला है, उससे मुझे इस झटके से उभरने में मदद मिली है। वही ओलंपिक में मेडल चूकने को लेकर विनेश फोगाट ने कहा कि ओलंपिक मेडल से चूकना मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा झटका है। मुझे नहीं पता कि इस झटके से उभरने में कितना समय लगेगा, लेकिन मुझे आप लोगों से जो हिम्मत मिली है उसका मैं सही दिशा में प्रयोग करना चाहती हूँ। अब कुश्ती नहीं हो पाएगी, विनेश के पति ने यह दावा किया है दोस्तों, लेकिन उन्होंने जो बातें कही है कि लड़ाई लगातार जारी रहेगी, इसके बाद ये संकेत मिल रहे हैं कि कहीं ना कहीं कुश्ती फेडरेशन के अंदर ब्रजभूषण के दबदबे को कम करने के लिए एक बार फिर से एक बड़ा आंदोलन शुरू किया जा सकता है। साथ साथ दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी में नहीं जाएँगे झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक दशरथ गागाराई पत्र जारी करते हुए उन्होंने इस बात का खंडन कर दिया। ऐसे कई सारे विधायक जो लगातार खंडन दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मीडिया वालों ने अफवाह फैला दी है, कह दिया है कि चंपई सोरेन के साथ कई सारे विधायक भी जाने वाले हैं, तो विधायकों को स्पष्टीकरण देना पड़ रहा है। साथ साथ दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया की एक वेबसाइट है डिजी लॉकर, यहाँ पर जो तिरंगा लगाया गया है ये भारत के तिरंगे से एकदम उल्टा लगाया गया है दोस्तों। इसमें केसरिया रंग नीचे दिखाया गया और हरा रंग जो हरित क्रांति से लेकर भारत की उन्नति का होता है उसे ऊपर लगाया गया है, यानी एक अलग तरीके का फ्लैग दिखाने की कोशिश की गई है। इस पूरे मामले पर लोगों ने सोशल मीडिया पर स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए कहा कि ये राष्ट्रीय ध्वज का अपमान है कि नहीं है। ऐसा लगता है कि आरएसएस की कोख से जन्मे बीजेपी के नेता अभी भी तिरंगे को अपना ध्वज मानने को तैयार नहीं है। कुल मिलाकर दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के केंद्र में सरकार चल रही है और ऐसे में अगर गवर्नमेंट वेबसाइट पर तिरंगे को उल्टा दिखाया जाएगा तो सवाल ज़रूर खड़े होंगे। आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर ज़रूर बताएगा। चलते हैं एक और बिग breaking news अपडेट की तरफ़, जहाँ पर उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर बीएसपी ने अपना कैंडिडेट का अनाउंसमेंट कर दिया। Samajwadi Party भी कई सीटों पर नामों के अनाउंसमेंट के साथ आगे आ सकती है। दोस्तों, ससा akhilesh yadav बोले, कहा उनहत्तर हज़ार बच्चों के संघर्ष के बाद ये परिणाम आया है, लोगों के हितों में फैसला आया है। इसके बाद पत्रकार ने उनसे सवाल पूछा कि डिप्टी सीएम भी माला पहना रहे थे, इस फैसले को आने के बाद तो akhilesh yadav कह रहे हैं कि उनका कुछ नहीं है, yogi अभी डांट देंगे तो वो चुप हो जाएँगे। यानी दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य पर akhilesh yadav फिर से निशाना साध रहे थे। साथ साथ राहुल श्रीवास्तव जो सीनियर जर्नलिस्ट है, उन्होंने कहा कि मनमोहन सिंह ने कई बार अपनी सरकार के रिपोर्ट कार्ड को लेकर लाल किले से अपनी बातें रखते थे। इसके बाद उनके खिलाफ कई सारे सवाल भी खड़े होते थे और एक हेल्दी डिस्कशन होता था कि प्रधानमंत्री ने ये बातें कही है, कितनी बातें सच है, कितनी बातें धरातल पर उतरी है, कितनी नहीं उतरी है, और एक डिबेट डिस्कशन होता था दोस्तों। लेकिन अब जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है उसमें नरेंद्र modi अपने लाल किले के भाषण से भी एक तरीके से ओपोजिशन यानी विपक्ष के लोगों पर निशाना साधने की कोशिश करते हैं और पूरे अपने स्पीच को अपने रिपोर्ट कार्ड की जगह ऐसा लगता है कि कोई पॉलिटिकल स्पीच दे रहे हैं। राहुल श्रीवास्तव की ओर से ये जो दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री modi उस स्पीच का इस्तेमाल ओपोजिशन के लोगों पर निशाना साधने के लिए करते हैं और एक तरीके से पॉलिटिकल स्पीच दिया जाता है, ये साफ़ तौर पर संकेत है दोस्तों की वरिष्ठ पत्रकार भी मानते हैं सरदार मनमोहन सिंह के सरकार के दौरान क्या कुछ होता था और अब क्या कुछ हो रहा है। अचानक से सारी परिस्थितियाँ बदलती दिखाई दे रही है। साथ साथ निर्भया की मां ने ममता बनर्जी से इस्तीफे की मांग की। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी लोगों का ध्यान भटकाने के लिए विरोध प्रदर्शन कर रही है, अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए अपने अधिकार का इस्तेमाल करने के बजाय आंदोलन कर रही है। सवाल तो खड़ा हुआ था दोस्तों, क्योंकि ममता बनर्जी राज्य की मुख्यमंत्री है, उनको प्रदर्शन करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उनके पास पुलिस है, पूरा प्रशासनिक व्यवस्था है, उनको न्याय दिलाने के लिए कदम आगे उठाना चाहिए था, लेकिन उनकी सरकार जांच कर रही थी और इसी बीच सीबीआई को पूरे जांच को ट्रांसफर कर दिया गया है। साथ साथ बीजेपी ने सरकार बनाने के लिए घर और पार्टी तोड़ी, जनता इन लोगों को सबक सिखाएगी। शिवसेना और एनसीपी दोनों पार्टियों के टूटने के बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी दोस्तों। और ऐसे में सुप्रिया सुले बोली, कहा बीजेपी ने सरकार बनाने के लिए घर को भी तोड़ा है, पार्टी को भी तोड़ा है। एनसीपी एसपी की नेत्री ने स्पष्ट कर दिया है कि इस बार पार्टी के कार्यकर्ता और नेता सब भारतीय जनता पार्टी को करारा जवाब देने के लिए तैयार है। साथ साथ उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाला मामले को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगी। रविवार को सीएम योगी आदित्यनाथ के आवास पर बेसिक शिक्षक विभाग की अहम बैठक हुई है। बैठक में कहा गया है कि यूपी सरकार हाईकोर्ट के फैसले का सम्मान करेगी और सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगी। बीते शुक्रवार को सहायक शिक्षकों की भर्ती मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने नई मेरिट लिस्ट जारी करने के आदेश दे दिए हैं। दोस्तों, इस बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह मौजूद रहे, चीफ सेक्रेटरी मनोज सिंह भी मौजूद रहे। कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी सरकार के खिलाफ ये फैसला बताया जा रहा था दोस्तों। इसके बाद बीजेपी के सहयोगी और भारतीय जनता पार्टी के कई सारे नेता फैसले का समर्थन कर रहे थे। हालांकि अब अधूरे मन से बीजेपी की सरकार इसे स्वीकार करने को तैयार दिखाई दे रही है। साथ साथ देश में उनसे अच्छा कोई और मुख्यमंत्री नहीं है। केशव प्रसाद मौर्य अब अचानक से पलटी मारने लगे हैं और योगी आदित्यनाथ की तारीफ करने लगे हैं। दोस्तों, क्या उन पर दबाव बनाया गया है तारीफ करने के लिए? वहीं पर 2026 के अंदर जो असम के अंदर विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, Congress पार्टी के नेता गौरव गोगोई ने दावा किया। उन्होंने कहा कि जिस सीट से कहेगी पार्टी वहां से चुनाव लड़ूंगा। पार्टी अगर हिमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ चुनाव लड़ने को कहेगी तो मैं वहां से भी चुनाव लड़ने को तैयार हूं। पार्टी को तय करना है कि कौन कहां से चुनाव लड़ेगा। साथ साथ दोस्तों, वेदांत अग्रवाल को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है, यानी पुणे के अंदर जो हिट एंड रन का मामला था जिसमें वेदांत अग्रवाल को गिरफ्तार किया गया था लेकिन बाद में छोड़ दिया गया नाबालिग होने के कारण। अभी अपडेट सामने आ रही है दोस्तों और दावा किया जा रहा है कि वेदांत अग्रवाल भारत छोड़कर चला गया है और कहां पर गया है इसे लेकर कोई संकेत नहीं है। दरअसल दोस्तों, ये अपने आप में पूरे पुलिस प्रशासन के साथ साथ लीगल सिस्टम को लेकर गंभीर सवाल से जुड़ा हुआ मामला है। दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं कि अगर ये सच्चाई है इस खबर में तो कहीं ना कहीं काफी गंभीर मामला है, तो अपनी राय जरूर लिख बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ, जहां पर देहरादून के अंदर बस अड्डे पर एक रोडवेज बस में युवती के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया, लेकिन इसे लेकर सोशल मीडिया पर भाजपा के समर्थक सवाल नहीं पूछ रहे और अपने मुख्यमंत्री से इस्तीफे की मांग नहीं कर रहे। जैसा कि पश्चिम बंगाल को लेकर देखने को मिल रहा है दोस्तों, न्याय पश्चिम बंगाल के मामले को लेकर भी होना चाहिए, लेकिन सवाल सबसे बड़ा यह है कि जब रेप के मामले या किसी भी गंभीर हिंसा के मामले होते हैं तो उस पर लोगों को समानता के साथ सारे मामले देखने चाहिए और अपनी सरकार दूसरी सरकार के भेदभाव से ऊपर उठकर डिमांड करनी चाहिए न्याय की। और अगर आप भी मानते हैं दोस्तों कि देहरादून के अंदर ये हृदय विदारक मामला है, काफी ज्यादा दिल को दहला देने वाला मामला है और इस पर जांच होनी चाहिए, तो अपनी राय जरूर लिख कर बताएगा। दोस्तों, चलते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ, जहां पर ओलंपिक से खेलकर भारत लौटे खिलाड़ियों से प्रधानमंत्री modi ने अपने घर पर मुलाकात की थी। सारे ओलंपियन से प्रधानमंत्री modi ने कई सारी बातें कही थी। दोस्तों, इस दौरान वो पूछ रहे थे कि आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो रील्स बनाते हैं, सोशल मीडिया पर डालते हैं। इस पर जवाब देते हुए कई सारे लोगों ने बताया कि कौन कौन रील्स डालता है। इस पर Congress पार्टी केरला की ओर से निशाना साधते हुए कहा गया कि खिलाड़ियों के द्वारा जो रील्स डाला जा रहा है प्रधानमंत्री modi उसकी आलोचना कर रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता टेक्नोक्रेट यानी रेल मंत्री की और उनका निशाना था। Congress ने आगे लिखा कि जो रील बनाने में जुटे रहते हैं क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे या नहीं करेंगे। साथ साथ तेलंगाना से Congress पार्टी के राज्यसभा के उम्मीदवार बनाए गए हैं अभिषेक मनु सिंघवी। उन्होंने मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। अभिषेक मनु सिंघवी नामांकन आज दाखिल करेंगे और राज्यसभा में उनकी नियुक्ति लगभग श्योर हो चुकी है। साथ साथ दोस्तों, लेटरल एंट्री के मामले को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य बोले, कहा लेटरल एंट्री के नाम पर भर्ती सीधे सीधे आरक्षण पर डकैती है। इस भर्ती के माध्यम से modi सरकार अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ा जातियों को संविधान प्रदत्त आरक्षण से वंचित कर रही है। केंद्रीय लोक सेवा आयोग यदि लेटर एंट्री भर्ती का विज्ञापन वापस नहीं लेती तो राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी सड़कों पर आंदोलन करेगी और जोरदार विरोध करेगी। साथ साथ दोस्तों, वक्फ की ज़मीन का कब्जा करने के बाद bjp का अगला मकसद गुरुद्वारे, चर्च और दलितों और आदिवासियों की ज़मीन पर कब्जा करने का है। इन जमीनों पर कब्जा करके वह अपने दोस्त अडानी को यह जमीनें दे देंगे। इसका मकसद पूरे देश की संपत्ति को अपने मित्र अडानी के नाम करने की कोशिश है। अभी वह वक्फ की ज़मीन पर कब्जा करना चाह रहे हैं, कल वह मंदिरों की ज़मीन पर भी कब्जा करेंगे। क्या आप संजय सिंह की इस बात से इत्तेफाक रखते हैं दोस्तों? अपनी राय ज़रूर लिखकर बताएगा। हमारे साथ लगातार जुड़े रहने सभी दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। देख रहे थे आपका अपने चैनल जय हिंद, जय भारत। जैसे वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।